सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel teach with Krishna में। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे advance structure given to of given to. देखिए इसका given to का हिंदी में अर्थ होगा, हिंदी मीनिंग होगा आदि है लत है, आदि है लत है। देखिए इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा, स्ट्रक्चर होगा subject plus to be verb, subject plus to be verb is are am was were, subject plus to be verb is are am was were plus given to plus verb का I N G form यानी भी वर्ब का चौथा रूप प्लस अदर वर्ड्स होगा। इसका स्ट्रक्चर होगा, फिर से बता देते हैं, subject plus to be verb is are am was were plus given to plus verb I N G plus other words. तो कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए पहला सेंटेंस है, मेरा दोस्त किताब पढ़ने का आदी है, मेरा दोस्त किताब पढ़ने का आदी है। इसका अंग्रेजी अनुवाद होगा my friend is given to reading books. क्या होगा? My friend is given to reading books, मेरा दोस्त किताब पढ़ने का आदी है। चलिए दोस्तों तो नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। रवि को चाय पीने का लत है, रवि को चाय पीने का लत है। इसका अंग्रेजी अनुवाद होगा Ravi is given to taking tea, Ravi is given to taking tea, Ravi को चाय पीने का लत है। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखेंगे। गीता को पबजी खेलने का लत है, गीता को पबजी खेलने का लत है। इसका अंग्रेजी अनुवाद होगा Geeta, Geeta is given to, Geeta is given to playing PUBG, Geeta को पबजी खेलने का लत है। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखेंगे। तुम्हारा भाई दूध पीने का आदी है, तुम्हारा भाई दूध पीने का आदी है। इसका अंग्रेजी अनुवाद होगा your brother is given to drinking milk, your brother is given to drinking milk, तुम्हारा भाई दूध पीने का आदी है। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखेंगे। उसे बीते हुए कल पर पछताने की आदत है, उसे बीते हुए कल पर पछताने की आदत है। इसका अंग्रेजी अनुवाद होगा he is given to regretting his past, he is given to regretting his past, उसे बीते हुए कल पर पछताने की आदत है। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखेंगे। तुम्हें देर से उठने की आदत है, तुम्हें देर से उठने की आदत है। इसका अंग्रेजी अनुवाद होगा you are given to getting up late, you are given to getting up late, तुम्हें देर से उठने की आदत है। दोस्तों आप इस प्रकार given to की सहायता से बहुत सारे सेंटेंस को क्रिएट कर सकते हैं और अपना English को और भी बेहतरीन बना सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो please do like, subscribe and share. तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।